हेलो किसान भाइयों, आज आपको सीधे कोल्ड से लोडिंग दिखा रहे हैं। ये देखिए, सीधा प्रसारण दिखा रहे हैं आपको, कोल्ड से सीधे लदाई चल रही है और मंडी के Aalu bhab क्या रहे, कोल्ड पर क्या Aalu bhab चल रहा है, ये पूरी डिटेल बताएंगे और कौन-कौन से कोल्डों में क्या-क्या रेटें रहीं। तो आपको वीडियो को पूरा देखना है और ध्यान से देखना है। तो किसान भाइयों, ये देखिए, जो व्यापारी भाइयों ने जो आलू खरीद लिया है थोड़ा बहुत, उसे वो लगातार साथ की साथ ही खरीदते जा रहे हैं और बाहर की लोडिंग के लिए उन्हें मंडियों के लिए भेजते जा रहे हैं, क्योंकि किसान भाइयों महंगा आलू है, इस वजह से जो व्यापारी भाई हैं वो भी इस आलू को स्टोर नहीं रखना चाहते हैं, क्योंकि रेट के कोई पता नहीं है कब रेट गिर सकता है, कब रेट ऊपर जा सकता है। तो उन्हें मुनाफा दिख रहा है सौ दो सौ रुपये का ही, तो वहाँ से वो उस आलू को बेच रहे हैं, क्योंकि देखिए रिस्क होता है, बड़ा पैसा लगता है। जैसे कि किसी ने बारह सौ रुपये का कट्टा ख़रीदा तो उसे दो सौ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, तो उस आलू को व्यापारी भाई निकाल कर कोल्ड से मंडियों में भिजवा रहे हैं, क्योंकि साथ ही साथ अगर वो डंपिंग करके लेकर रख लेंगे तो क्या होगा इससे कि आलू डंप करा रखा रहेगा तो उन्हें लॉस भी हो सकता है। समय की कोई पता नहीं है कब मंडी गिर जाए और ऊपर की तरफ चली जाए। और देखिए ऐसा है, मंडी भाव कभी भी गिर सकता है, ऊपर भी जा सकता है, क्योंकि अभी रेट, अभी जो सैंतीस सतानवे का रेट है वो ग्यारह सौ रुपये तक चला गया है और जो आपका सी पी आर आई है उसका बारह सौ रुपये तक चला गया है रेट आलू का। कोल्डों की बात करें, जो आपका हाइब्रिड आलू है, मोहन वगैरह आपका आलू है वो साढ़े सात सौ रुपये तक बिक रहा है। जो आपका ख्याति आलू है वो आपका साढ़े आठ सौ नौ सौ रुपये तक आराम से बिक रहा है। गुल्ला साइज़ की बात करें तो गुल्ला साइज़ की अभी कोई बिक्री नहीं है, क्योंकि अभी जो व्यापारी भाई हैं वो पूरी तरह से आलू को नहीं खरीद रहे हैं, क्योंकि कई व्यापारियों ने जो बाहर डंपिंग शमशाबाद में जो आलू डंपिंग है उस आलू को वो वहाँ से ख़रीद रहे हैं खेत से डायरेक्ट। तो किसान भाइयों यही है जो आप देख सकते हैं, कोल्ड पर जो आलू बिका है, आलू का जो भाव है वो अभी सही रेट हैं। कई कई कोल्डों में तो अभी गेट भी नहीं खुले हैं। जितनी अफवाह है उस, उसके अनुसार आलू अभी महंगा नहीं है, क्योंकि अफवाह ज़्यादा बना ली है। जो ए वन क्वालिटी के आलू बिक रहे हैं, जो पहले भी देखिए पिछली साल भी सात सौ रुपये तक आलू बिका था, तो वो वाले आलू बिक रहे हैं ग्यारह सौ रुपये में। आप समझिए बात को, जब आपका जो मीडियम क्वालिटी का आलू है वो साढ़े आठ सौ नौ सौ रुपये तक ही बिक रहा है, इससे ज़्यादा नहीं है। साढ़े नौ सौ बिक जाएगा, हज़ार चला जाएगा, इससे ऊपर नहीं जाएगा किसान भाइयों। तो यही सारा कुछ है जो कि देखिए आप देख सकते हैं लगातार लोडिंग चल रही है। और देखिए एक ही गाड़ी अभी लोड हो रही है, आप देख ही रहे होंगे किसान भाइयों। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें अधिक जानकारी के लिए और।